नमस्कार दोस्तों, Sharma ji Ki rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम जच्चा के लिए सोंठ के लड्डू बनाएंगे। जच्चा को पहले थोड़ा हलवा देना चाहिए, फिर अजवाइन देनी चाहिए और फिर सोंठ की बारी आती है। तो सोंठ के लड्डू बनाए हैं हमने, ये बिल्कुल भी ज़्यादा लड्डू नहीं बने हैं, ये सिर्फ आठ और सिर्फ नौ ही लड्डू बने हैं। इतनी ही सोंठ हमें जच्चा को देनी चाहिए क्योंकि ज़्यादा सोंठ गर्म होती है। कौन सी सोंठ लेंगे आप? ये है सटवा सोंठ, देखिए कैसी है ये, गोल गोल है ये। तो ऐसी वाली सोंठ हमें जच्चा को खाने को देनी चाहिए। यह सोंठ काफ़ी महंगी आती है, दो ढाई हज़ार रुपये किलो आती है, पर हमें जच्चा को सिर्फ एक पाव ही 250 ग्राम ही सोंठ खाने को देना है। तो 500 रुपये की ये सोंठ आई है और देखिए बहुत बेहतर क्वालिटी की आती है ये, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पावर होती है, बहुत अच्छी क्वालिटी वाली आती है ये सोंठ। इसके ऊपर चूना भी लगा हुआ नहीं है, देखिए आप, कोई चूना लगा हुआ नहीं है इसके ऊपर। इस तरह की सोंठ हमें जच्चा को अगर हम खाने देंगे तो उसकी सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है। अब क्या करेंगे, हम खल के अंदर एक एक करके सोंठ को डालेंगे, टुकड़ों को, और इसे थोड़ा कूट लेंगे। इसके अंदर कूटने के बाद ही मिक्सी के जार के अंदर यह पीसी जाएगी। तो हमें पाउडर सोंठ बिल्कुल नहीं लाना है, घर पर इस तरह की सटवा सोंठ लेकर आना है जो कि मार्केट में मिल जाती है। और अब हमने ये देखिए कूट कर हम इसे एक थाल के अंदर निकाल लेंगे, फिर हम इसे मिक्सी में पीसेंगे। इस तरह से कूट जाती है ये आसानी से। और हमें मिक्सी के जार के अंदर इसे पीसने के बाद हमें कपड़े से छानना है। तो सोंठ इतनी ही खाने को देनी चाहिए, पहले अजवाइन खाने को देनी चाहिए जच्चा को, उसके बाद में सोंठ देनी चाहिए। तो मैं पूरी सीरीज लेकर आई हूँ आप सभी के लिए, जच्चा बच्चा सीरीज लेकर आई हूँ, तो आप मेरे सभी वीडियो ज़रूर ज़रूर देखिएगा। तो पहले हमने अजवाइन भी कैसी बनाई है वो भी बताया है मैंने। अब हम क्या करेंगे, पहले इसे छलनी से छान लेंगे, फिर कपड़े से छानेंगे। थोड़ा मोटा मोटा सा कचरा जो निकलता है वो निकाल लेंगे और फिर हम इसे कपड़े से भी छानेंगे, क्योंकि इतना मोटा कपड़े के अंदर निकलने में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो एक बार पीस भी लेंगे हम इसे, और दो तीन बार पीस लीजिए आप इसे, और फिर इसे कपड़े से छान कर भी पीस सकते हैं। कपड़े से छानना ज़रूरी होता है, बारीक पाउडर होना चाहिए। यह जो ऊपर जो कचरा निकला है हम उसे पीस लेंगे एक बार, लास्ट में जब और कचरा निकलेगा हम उसे चाय में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जच्चा को गिनकर 250 ग्राम हमें सोंठ खिलाना है। 250 ग्राम ही हमने अजवाइन भी खिलाई है जच्चा को। अब हमें क्या करना है, जो सोंठ है उसकी तासीर गर्म होती है, तो गर्म होती है तो हमें इसके अंदर ड्राई फ्रूट बिल्कुल भी नहीं डालना है। ड्राई फ्रूट के लड्डू हम बाद में अलग से बनाएंगे, तो इसके अंदर ड्राई फ्रूट अगर हो गए तो यह ज़्यादा असर नहीं करेगी। तो हमें सिर्फ सोंठ के लड्डू के अंदर सिर्फ गोंद, सोंठ, शक्कर और घी, इतनी चार ही सामग्री का इस्तेमाल हमें करना है। ये मलमल का कपड़ा मैंने इस डिब्बे के ऊपर बांध दिया है और अब हम इसे अच्छे से कपड़े से छान लेंगे। इस तरह से हल्दी जिस तरह से छानी जाती थी उसी तरह से यह छाना जाना चाहिए। मैदा की छलनी से हमने इसे पहले ही छान लिया था तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अगर आपके पास कोई बड़ा मलमल का कपड़ा हो तो आप बड़े बर्तन के ऊपर भी इसे बांध सकते हैं और फिर इस तरह से घुमा घुमा कर आप इसे अच्छे तरीके से ऊपर का कचरा निकाल सकते हैं। जो ऊपर मोटा रह जाएगा हम उसे चाय के अंदर इस्तेमाल कर लेंगे या फिर एक बार और पीस लेंगे, पर हम इस डिब्बे के अंदर वह नहीं डालेंगे। जच्चा को जब हम इस तरह से बेहतर तरीके से रेसिपीज़ बनाकर खिलाते हैं तो जच्चा और बच्चा की सेहत दोनों की अच्छी होती है। वीडियो बनाने कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा कर कर देखिए मैं और पीस लूँगी इसे। पूरी मैंने ये सोंठ छान ली है। अब हम इस कपड़े को निकाल कर देखेंगे कितनी बेहतर सोंठ हमारी छन कर तैयार हो गई है। जच्चा को यह लड्डू मॉर्निंग में सुबह एक गिलास दूध के साथ एक लड्डू खाने को देना है। आठ लड्डू अगर बनेंगे, देखिए कितनी बारीक पाउडर हो गया है, तो आठ दिन जच्चा को यहाँ चलने वाले हैं। आठ या नौ या सात दिन। अगर गर्मियों का मौसम हो तो आप इसके बारह भी लड्डू बना सकते हैं और थोड़ा-थोड़ा खाने को दे सकते हैं। पर सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे आपको यह लड्डू देना है। देखिए बाउल हमारा पूरा भर कर हो गई है ये सूट पाउडर। अब हम क्या करेंगे, इस थाल के अंदर यहाँ बाउल को उल्टा कर देंगे और अब देखिए यहाँ पूरी जो सोंठ थी, सोंठ का जो पाउडर हमने बना कर रखा था वह ले लिया है। जितनी सोंठ थी उतना ही मैंने गोंद लिया है। गोंद को मैंने क्रश कर कर धूप में सुखा कर लिया है। यह बहुत ज़रूरी होता है, वरना घी हम घी के अंदर हमारा गोंद फ्राई नहीं होगा और खाते समय मुंह के अंदर कच्चा गोंद आ जाएगा और दांतों में चिपक जाएगा। वह इतना खाने में गुण भी नहीं करता है। तो अब देखिए, अब हम डालेंगे इसके अंदर देसी घी। घी हमें अंदाज से ही डालना है, लगभग हमें उतना ही घी लग जाने वाला है जितना कि गोंद है। तो अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, बाइंडिंग के लिए सिर्फ सिर्फ ओनली बाइंडिंग के लिए दो टीस्पून आप इसके अंदर गेहूं का आटा डाल सकते हैं। इसके अंदर भी मैंने थोड़े मोटे आटे का ही इस्तेमाल किया है। तो देखिए मैं सिर्फ एक टीस्पून भी डाल सकते हैं आप, दो टीस्पून भी डाल सकते हैं आप, आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। तो मैंने ये दो टीस्पून गेहूं का आटा डाला है और अब हम इसे लगातार चलाते हुए थोड़ा हल्का सा भून लेंगे। इससे क्या होगा, इससे बहुत बेहतर खुशबू आएगी हमारे सोंठ के लड्डू के अंदर। और सोंठ खाने में बहुत तीखी होती है, तो एक बाइट लड्डू और एक घोट दूध पीना है हमें उसके साथ। और इसी तरह से हमें यह सोंठ खानी है, तभी यह सोंठ ज़्यादा गर्म नहीं करेगी और बच्चे को ज़्यादा पॉटी भी नहीं लगेगी। इस तरह से औषधि जब हम खाते हैं तो उसका जब दूध बच्चा पीता है तो बच्चे के अंदर भी एक पावर आती है, इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। तो हमें ऐसे व्यंजन खाने चाहिए। गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखेंगे और अब हम इसके अंदर ये गोंद पूरा डाल देंगे। हल्का हल्का चलाएंगे पूरा गोंद फूलने तक। गोंद का फूलना बहुत ज़रूरी होता है। गोंद हार्ड होगा तो दांतों में चिपक जाएगा। तो अब देखिए अच्छे से गैस हमारा धीमा है और अच्छे से हम पूरा चलाते हुए गोंद को पूरा फ्राई कर लेंगे। घी भी हमने काफ़ी क्वांटिटी में डाला है इसके अंदर। और जो सोंठ होती है उसके बहुत ज़्यादा गुण होते हैं, औषधीय गुणों से भरपूर होती है ये सोंठ। और सोंठ खाने से घुटनों में आगे चलकर दर्द नहीं होता, हड्डियों में दर्द नहीं होता और दिमाग भी तेज़ होता है। और इसके अंदर हमने खसखस नहीं डाली है इसके अंदर हमने, क्योंकि तासीर गर्म होती है इसकी सोंठ की, तो हम इसके अंदर खसखस बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। और यह लड्डू मॉर्निंग में सुबह पाँच बजे ही एक लड्डू खाना है, एक गिलास दूध पीना है और जच्चा को बिल्कुल सो जाना है। जब हम सोते हैं तो हमारे खाया पिया सब हमारे अंग लगता है। तो हमें यह जब लड्डू खाएंगे सुबह मॉर्निंग में तो फिर सुबह खाकर हमें सो जाना है। इसे खाकर जब आप सोएंगे तो बहुत बेहतर नींद आने वाली है आपको। देखिए घी काफ़ी मात्रा में है अभी इसके अंदर और हमारा गोंद पूरा अच्छे से फूलकर तैयार हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने थाल के अंदर सोंठ पाउडर रखा है कटोरी में, उसके ऊपर ये गर्मा गर्म गोंद को डाल देंगे। गोंद के अंदर घी काफ़ी मात्रा में ही लगता है, जितना गोंद होता है लगभग उतना घी लग जाता है। तो देखिए काफ़ी मात्रा में घी को एब्जॉर्ब कर लिया है गोंद ने, और क्योंकि अच्छे से फूल भी गया है गोंद। अब हमारा एक कटोरी गोंद था, पूरी कढ़ाई भर चुकी है हमारी। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। देखिए कितने बेहतर तरीके से हमारा गोंद फूलकर तैयार हो गया है। अब हम गोंद को उस ये जो हमने सोंठ रखी है उसके ऊपर डाल देंगे। ध्यान रहे कोई गोंद बिल्कुल भी हार्ड ना रहे, इस बात का हमें ध्यान रखना है। आटे की क्वांटिटी भी बिल्कुल हमें इसके अंदर ज़्यादा नहीं डालनी है, क्योंकि आटे की क्वांटिटी अगर ज़्यादा होगी तो गोंद के लड्डू बढ़ जाएंगे, बढ़ जाएंगे तो ज़्यादा समय तक हमें खाना पड़ेंगे और ज़्यादा समय तक हमें नहीं खाना है। इस सोंठ के लड्डू के अंदर हमें ड्राई फ्रूट बिल्कुल भी नहीं डालना है, ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। जितनी सोंठ ली है मैंने 250 ग्राम, उतना ही 250 ग्राम ही मैंने गोंद लिया है।
और गोंद को फुला लिया है। 250 ग्राम ही मैंने घी लिया है। घी की क्वांटिटी कम ज़्यादा हो सकती है थोड़ा बहुत। अब हम इसे इसके अंदर इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हम कढ़ाई भी साफ़ कर लेंगे, थोड़ी सी शक्कर डालकर इसके अंदर निकाल लेंगे। इसके अंदर लगभग डेढ़ कटोरी शक्कर लग जाती है। अगर आपको लगे कि ज़्यादा मीठा है तो एक कटोरी भी आप डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। देखिए इतना घी बच गया है हमारा, एक बाउल फुल भरकर घी लिया था हमने, तो थोड़ा सा घी बच चुका है हमारा। अगर हमें आवश्यकता रही तो हम बाद में यह गुनगुना कर कर इसके अंदर डाल देंगे। और अब हम देखिए, अभी हम इसे एक चम्मच की सहायता से थोड़ा मिक्स कर लेंगे, ताकि कोई कोई गोंद अगर नीचे गर्म होगा, सोंठ गर्म होगी तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। अच्छे से इसे मैश कर कर थोड़ा मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा मैश ना भी करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर कर जब शक्कर इसके अंदर मिक्स करेंगे तो आप थोड़ा टेस्ट कर सकते हैं, या फिर घर में अगर जच्चा है आपके तो आप उन्हें भी टेस्ट करवा सकते हैं। सिर्फ जच्चा ही नहीं, हम भी ये लड्डू खा सकते हैं सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे एक गिलास दूध के साथ। तो अगर आप खाएंगे तो आपकी सेहत निश्चित रूप से अच्छी होने वाली है। पुराने ज़माने में तो काफ़ी घर में फैमिली भी होती थी तो बनते ही रहते थे ये लड्डू, पर अब ज़्यादा फैमिली नहीं होती है तो ज़्यादातर नहीं बनते हैं। तो आप भी इन लड्डुओं को खा तो आप भी इन लड्डू को खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा सेहत के लिए अच्छे होते हैं। ये कोई ड्राई फ्रूट नहीं डाले हमने। और अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसके अंदर शक्कर भी मिक्स कर लेंगे हम इसके अंदर। और शक्कर डालने के बाद आप एक बार टेस्ट कर सकते हैं। ये जो सटवा सूट है ये काफ़ी तीखी होती है, जो नॉर्मल सूट आती है हमारी उसके अंदर काफ़ी मिलावट आती है। अब मैंने ये एक बाउल फुल भरकर शक्कर डाली है, आधा बाउल में और इसके अंदर डालने वाली हूँ, तभी इसका स्वाद बहुत बेहतर आने वाला है। और इस सोंठ के अंदर ड्राई फ्रूट इसके लिए नहीं डाले जाते हैं कि कोरी सोंठ जब हम खाते हैं तो बहुत ज़्यादा गुण करती है, हंड्रेड परसेंट गुण करती है। और ड्राई फ्रूट के लड्डू भी हम बाद में बनाने वाले हैं, पर पहले हमें सोंठ ही जच्चा को देनी चाहिए। पहले अजवाइन देनी चाहिए, फिर उसके बाद सोंठ देनी चाहिए। सात दिन या आठ दिन या नौ दिन इतने लड्डू आप बना सकते हैं इसके। और अगर आपको लगे कि इतना नहीं खाया जाएगा तो फिर भाई दो पार्ट में, पर एक ही दिन में ख़त्म करना है एक लड्डू, तो इस बात का ध्यान रखें। और इन जच्चा को खाना खाने का समय निश्चित कर दिया जाए। और सुबह अगर वो नाश्ता करती है, जो भी समय है आपको जो भी सूटेबल हो, पर खाने का समय निश्चित होना चाहिए, फिर ही तभी हमारी जच्चा और बच्चा की सेहत अच्छी होने वाली है। तो अब हम देखिए अच्छे से मिक्स कर अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे डेढ़ कटोरी भरकर हमने इसके अंदर शक्कर डाली है, तभी इसका थोड़ा तीखापन कम होने वाला है। जो ये सटवा सूट होती है ये तो काफ़ी तीखी होती है और हमें नॉर्मल सूट की बजाय इसी सूट का इस्तेमाल करना है। काफ़ी जगह पर नहीं मिलती है ये, तो आप पहले से ही मंगवा कर रख लीजिए। अब हम इसके सात, आठ, नौ जितने भी लड्डू बनते हैं उतने बनाएंगे। अगर आपको इससे भी बड़े बना सकते हैं आप तो आप बना सकते हैं। कम से कम सात दिन के तो लड्डू हमें सात लड्डू बनाना ही चाहिए। अगर आप आठ भी बन जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए इस तरह से बेहतर लड्डू बन गया है। हम इसके अंदर बादाम, काजू, कोई ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि अभी सोंठ ही अच्छी तरीके से गुण करनी चाहिए, इसके लिए हमने ड्राई फ्रूट नहीं डाले हैं इसके अंदर। और जच्चा के लिए जो खाना दिया जाता है वह ढककर ही हमें देना चाहिए। रोज़ सुबह मॉर्निंग में पाँच बजे या साढ़े पाँच बजे हमें एक लड्डू एक गिलास दूध के साथ जच्चा को खिलाना है। सुबह मॉर्निंग में उठा दीजिए आप जच्चा को और फिर यह खाने के बाद वापस से फिर से उन्हें सो जाना चाहिए। देखिए कितने बेहतर सोंठ के लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। नौ लड्डू बने हैं हमारे। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। आप सोंठ के लड्डू इसी तरह से जच्चा को बनाकर खिलाएं और बहुत बेहतर सेहत होने वाली है आपकी जच्चा और बच्चा की। तो ऐसे लड्डू ज़रूर ज़रूर बनाकर खिलाइए आप।